क्या निल नितिन मुकेश के करियर का टर्निंग पॉइंट बनेंगी बाइपास रोड इन वजहों से हिट होना है जरूरी बॉलिवुड डेक्टर निल नितिन मुकेश के फैंस का इंतिजार अब खतम हो गया है निल की अगली फिल्म बाइपास रोड शुक्रिवार यानी 8 नवंबर को रिलीज होने जा रही है इस फिल्म में निल लीड रोल में है इसके अलावा निल ने परदे के पीछे भी फिल्म को बनाने में एहम रोल निभाया है निल नितिन मुकेश बाइपास रोड की को प्रोडूसर और राइटर है उन्होंने मुवी का स्क्रीन प्ले भी लिखा है इस फिल्म को निल की ड्रीम फिल्म भी कह सकते हैं क्योंकि उन्होंने एक्टिंग के लावा भी कही एहम सिम्मेदारिया निभाई है अगर ये फिल्म हिट होती है तो निल को एक्टिंग के लावा अन्य चीजों में भी काम्याबी हासल होगी निल नितिन मुकेश को बॉलिवुड के दो बड़े स्टास के साथ काम करने का भी मौका मिला है फिल्म प्रेम रतन धन पायो में उनके किरदार को कौन भूल सकता है इस फिल्म में निल को बॉलिवुड सूपरस्टार सलमान खान के साथ देखा गया था इसके अलवा उन्होंने बॉलिवुड के सिंगम यानि अजय देवगन के साथ भी फिल्म गूल माल अगेन में काम किया उनका काम अच्छा था लेकिन फिर भी वही सवाल खड़ा होता है कि बताओ ली डायक्टर वो सफल क्यों नहीं हुए जूपते को तिनके का सहारा ये कहवत तो हम सब ने सुनी होगी निल नितिन मुकेश भी अब ऐसा ही इंतिजार कर रहे है कि उनके इस फिल्म को जनता का पूरा प्यार मिले और उनके नाम एक बड़ा हिट चूड सके हाला कि अब इस फिल्म को लेकर बस देखने को नहीं मिला लेकिन इसकी फाइनल रिपोर्ट तो रिलीज होने की बाद ही पता चलेगी